आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ मूंगफली की बहुत ही चटपटी, क्रिस्पी, क्रंची नमकीन, जो आप अभी तक मार्केट से लेकर खाते होंगे, लेकिन अब आप इसे बड़ी ही आसानी से झटपट बिल्कुल पाँच से दस मिनट के टाइम में बना पाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है, जिसे देखकर ही आपका मन खाने को करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, मूंगफली नमकीन बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कच्ची मूंगफली के दाने लिए हैं सौ ग्राम। आप रोस्टेड मूंगफली के दाने भी ले सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल कच्चे दानों से ही बना रही हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक छन्नी लेनी है और उसमें इन दानों को डालना है और फिर आपको इसमें पानी डाल करके इनको अच्छे से धो लेना है। इससे होगा ये, एक तो इनका जो छिलका है वो हल्का नरम पड़ जाएगा, दूसरा इसमें जो हम बेसन की कोटिंग अभी करेंगे ना तो बहुत अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाएगी। तो इसमें हम पानी डाल करके इसको अच्छे से धो लेते हैं और इसको हम अलग एक मिनट के लिए रख देते हैं। अब हमने यहाँ पर एक बॉल लिया है। बॉल में हम करीब तीन से चार चम्मच डालेंगे बेसन। तो मैं यहाँ पर टाटा संपन्न का बेसन इस्तेमाल कर रही हूँ। ये नॉर्मल बेसन से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और इसमें किसी प्रकार की मिलावट नहीं होती है। इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया होता है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले तो हम इसमें नमक मिलाएंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और यहाँ पर हम आधा चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर, आधा चम्मच ही हम डालेंगे यहाँ पर चाट मसाला, और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, भुने जीरा का पाउडर, और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, और आधा चम्मच लाल पिसी हुई मिर्च, और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हमने जो मूंगफली धो करके रखी हुई थी उन दानों को हम इसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि बेसन की कितनी बढ़िया कोटिंग हो रही है। तो इस तरीके से क्या होता है कि दानों में बहुत अच्छे से कोटिंग हो जाती है, कहीं भी ऐसा नहीं रहता है कि बेसन ना चिपके। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसको थोड़ा और गीला कर लेते हैं ताकि जो बेसन है वो और अच्छे से दानों में चिपक जाए। तो इकट्ठा पानी नहीं डालना है, ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, एवरेज ही होना चाहिए। ज़्यादा गीला हो जाएगा तो एकदम जो अलग-अलग दाने होने चाहिए वो नहीं रहेंगे, इसलिए आपको बहुत ही हिसाब से पानी मिलाना है। तो ये देखिए हमने अच्छे से पानी मिला लिया है, उसकी कोटिंग कर ली है। ये देखिए, तो अभी ये सिकने के बाद ना बहुत अलग-अलग दाना हो जाएगा। अभी भले ही चिपका हुआ लग रहा हो आपको। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए। तब हम इसमें जितने दाने हैं उनको डालेंगे।
तो ये सभी दाने जो है बाद में अपने आप ही अलग अलग हो जाएँगे, जैसे ये फ्राई होंगे। तो यहाँ पर आपको गैस को, फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है, हाई नहीं रखना है, वरना ये बाहर से बहुत ज़्यादा सिक जाएँगे लेकिन अंदर से क्रिस्पी नहीं हो पाएँगे। तो मीडियम फ्लेम पर ही इसको आपको सेकना है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात और बता दूँ, मैं आपको एक चीज़ इसमें स्किप भूल गई थी बताना। इसमें मैंने एक चुटकी यानी कि एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैंने बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा भी मिलाया था। इससे और बढ़िया क्रिस्पी इसकी जो कोटिंग है वो रहती है, तो आप इसमें सोडा भी मिला सकते हैं। तो हम इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे यानी कि तल लेंगे। तो ये देखिए इसका कलर काफ़ी अच्छा आ चुका है, बिल्कुल मार्केट जैसा कलर आ गया है। तब हम इनको अलग निकाल लेते हैं। तो हम एक टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे ताकि इसका जितना एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। तो अब इसी तरह से हम एक घना और सेक लेते हैं जितने भी बची हुई हैं। तो ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं और ख़ास बात ये है कि इनको आप महीने भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। मार्केट में इनके पाँच पाँच रुपए के पैकेट आते हैं जो बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आप घर पर ही इसे बनाइए, घर की चीज़ शुद्ध होती है और टेस्टी भी लगती है। तो आप इसको बना करके एक एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए, तो ये महीने भर के लिए आप ख़राब नहीं होते हैं। तो अब हम इनको भी अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए इसका भी कलर काफ़ी अच्छा आ चुका है, तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। इन सभी दानों को निकालने के बाद इनको आपको अच्छे से ठंडा होना, होने देना है। जैसे ये ठंडे होंगे तो इनकी जो कोटिंग है बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगी और ये अंदर भी क्रिस्पी लगेंगे। तो चलिए इनको हम निकाल करके ठंडा होने दे। तो ये देखिए इतनी बढ़िया आवाज़ आ रही है इससे। आवाज़ से ही आप समझ सकते हैं कि ये मूंगफली की नमकीन कितनी क्रिस्पी क्रंची है। तो लीजिए हमारी मूंगफली की नमकीन बनकर के तैयार है। आप भी इसको फटाफट बनाइए, बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता है, झटपट से बन जाती है। तो इस दिवाली ये नमकीन ज़रूर घर पर बना करके रखें और अपने गेस्ट को खिलाएं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।